अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, तो फिर से आप लोगों का स्वागत है मेरे एक न्यू व्लॉग में। तो अभी मैं मौजूद हूँ आजमगढ़ के एक बहुत ही मशहूर कस्बे में जिसका नाम है सरायमीर, और उससे कहीं ज्यादा मशहूर है यहाँ की मार्केट जिसे chhoti Dubai के नाम से भी जाना जाता है। तो ये मार्केट chhoti Dubai के नाम से क्यों मशहूर है आगे वो भी हम लोग जानेंगे। तो अभी सुबह के आठ बजे हुए हैं और मैं सुबह उठकर फौरन मार्केट देखने के लिए आ जाता हूँ। अभी तक मैंने नाश्ता भी नहीं किया है और मैंने अभी तक नाश्ता इस वजह से भी नहीं किया था क्योंकि यहाँ पर खाने में एक चीज और भी बहुत ज्यादा मशहूर है, वो है यहाँ का लोलता। वैसे यहाँ पर मैंने लोलता का नाम बहुत ज्यादा सुना है लेकिन अभी तक मैंने भी नहीं देखा है। वैसे वो किस तरह का होता है ये भी अभी मैं नहीं जानता हूँ, अगर कहीं मिलता है तो मैं आप लोगों को जरूर दिखाऊंगा। और ये देखिए अभी सुबह का टाइम है लेकिन यहाँ पर जाम लगना शुरू हो गया है। उसकी एक वजह यह भी हो सकती है कि यहाँ पर गलियों में मार्केट लगती है और यहाँ पर पार्किंग का कोई खास इंतजाम नहीं है। और यहाँ की मार्केट मेन रोड पर नहीं लगती है बल्कि असल जो मार्केट का इलाका है वो इन्हीं गलियों में है, जिसकी वजह से यहाँ पर जाम भी बहुत ज्यादा लगती होगी। वैसे भी आज जुमे का दिन है और जुमे के दिन यहाँ की मार्केटों में भीड़ बहुत ज्यादा देखने को मिलती है। वैसे तो यहाँ का लोलता खाने के लिए मैं कल से परेशान हूँ लेकिन अभी तक मुझे लोलता देखने को भी नहीं मिला है। और आज भी मुझे ऐसा लगता है कि लोलता खाने के लिए नहीं मिलेगा क्योंकि अभी सुबह का टाइम है और मार्केट अभी खुली भी नहीं है। हाँ, तो बात चल रही थी इस मार्केट को कि इस मार्केट को chhoti Dubai market क्यों बोलते हैं, ऐसा क्यों है। तो उसकी दो वजह है। पहली वजह तो ये बताई जाती है कि दुनिया के किसी भी इलेक्ट्रॉनिक सामान के पार्ट आपको यहाँ पर देखने को मिल जाएंगे, वो चाहे दुबई हो या सऊदी हो, दुनिया के किसी भी मुल्क का इलेक्ट्रॉनिक सामान के पार्ट आपको यहाँ पर देखने को मिल जाएंगे। और दूसरी वजह यह बताई जाती है कि दुनिया के किसी भी मुल्क की करेंसी अगर आपके पास मौजूद है तो यहाँ पर आप आकर उसे बदलवा सकते हैं। तो मुझे इस मार्केट के बारे में सिर्फ दो ही वजह मालूम थी। अगर आपको भी कोई वजह मालूम है इस मार्केट के बारे में तो मुझे आप कमेंट करके जरूर बताएं। ये देखिए इधर सब्जी वगैरह लगी हुई है, शायद ये यहाँ की सब्जी मंडी है। सुबह सुबह के वक्त यहाँ पर सब्जी मंडी लग जाती है। तो ये है सरायमीर की मशहूर मार्केट जिसे हम बहुत दिनों से सुनते आ रहे हैं। तो अभी सुबह सुबह है इस वजह से मार्केट वगैरह तो नहीं खुली हुई है लेकिन सब्जी मंडी लग चुकी है। आप देख सकते हैं हर तरफ सब्जियां ही सब्जियां दिखाई दे रही हैं। तो इस मार्केट में मुझे हर चीज देखने को तो मिल गई है लेकिन जिस चीज के लिए मैं यहाँ पर आया हुआ था वो अभी तक देखने को नहीं मिली है, और वो है लोलता, जिसे खाने के लिए मैं इस मार्केट में भी आया हुआ था। मैंने एक दो दुकानों पर पूछा भी लेकिन किसी ने आगे बताया किसी ने पीछे। और अभी सुबह के नौ भी बज चुके हैं और आज मुझे यहाँ से निकलना भी है क्योंकि मुझे जुमे की नमाज शाहगंज में पढ़नी है। हर तरफ भाई सब्जी ही सब्जी नजर आ रही है, बाकी कोई चीज नजर नहीं आ रहा है यहाँ पर। तो यही है भाई सरायमीर की एक छोटी मोटी मार्केट जिसे chhoti Dubai के नाम से भी जाना जाता है। वैसे इसमें कोई खास चीज नहीं है क्योंकि अभी मार्केट की पूरी दुकानें भी नहीं खुली हुई है, जो भी दुकानें खुली हुई है वो आप देख सकते हैं। तो अब मैं सोच रहा हूँ इस मार्केट में अपना ज्यादा टाइम जाया ना करूँ क्योंकि वक्त काफी ज्यादा हो चुका है। अभी मैंने नाश्ता भी नहीं किया है और कोई चीज भी खाने पीने की यहाँ पर नहीं मिल रही है। पीछे एक दो दुकानें में छोड़कर आ गया क्योंकि वो मिठाई की थी। भाई यहाँ पर मिठाई की दुकानें मुझे बहुत ज्यादा मिल रही है। सबसे ज्यादा दुकानें जो है वो मुझे लगता है कि मिठाई ही की है।
लेकिन जैसे जैसे टाइम बढ़ता जा रहा है, दुकानें खुलती जा रही है, हो सकता है मुझे आगे चलकर लोलता की दुकान मिल जाए। वैसे मुझे अब कोई उम्मीद नजर नहीं आ रही है कि मुझे आज लोलता खाने को मिल जाएगा, क्योंकि मैंने पूरी मार्केट देख ली है और कहीं पर लोलता बिकते हुए मुझे नहीं मिला। मुझे एक घंटा हो गया है इन गलियों में टहलते हुए और यहाँ की मार्केट देखते हुए, लेकिन अभी तक मुझे कोई ऐसी चीज़ नहीं मिली है जिसे मैं खा सकूँ। मेन रोड पर एक दो दुकानें खाने पीने की थी, लेकिन वो भी कोई खास नहीं थी। यहाँ पर जो कोलचा होता है उसके अंदर दाल भर दी जाती है और वही कोलचा आपको दे दिया जाता है। एक कोलचा दस रुपये का मिलता है और उसके साथ कोई सब्जी भी नहीं होती है। ये आप देख सकते हैं, ये पतली पतली गलियां हैं saraymeer ki market की। कल शाम में मैंने वो कोलचा खाया था, इस वजह से आज मुझे खाने का मन नहीं कर रहा है, क्योंकि वो कोलचा कोई खास ज्यादा अच्छा नहीं होता है। तो ये थी भाई सरायमीर की एक छोटी सी मार्केट जिसे दुबई के नाम से भी जाना जाता है। और शायद मैंने आप लोगों को सरायमीर की पूरी मार्केट दिखा दी है। अब मैं जा रहा हूँ मेन रोड की तरफ। तो दोस्तों ये है सरायमीर की मेन रोड और मुझे यहाँ की एक चीज बहुत अजीब लगी कि यहाँ की जो मेन रोड है उस पर इतनी ज्यादा मार्केटें नहीं है जितनी मार्केटें अंदर है। और शायद यहाँ की मेन रोड पर बाजार भी नहीं लगती है, जो भी बाजार लगती है वो सरायमीर के अंदर लगती है। और यही सीधा रास्ता आजमगढ़ की तरफ जाता है। आजमगढ़ यहाँ से कम से कम पैंतीस से चालीस किलोमीटर दूर होगा। तो अभी मैं आजमगढ़ तो नहीं जाऊंगा, लेकिन मैं अभी यहाँ से टैक्सी पकड़कर शाहगंज के लिए निकलूंगा। और सरायमीर से शाहगंज की दूरी तकरीबन चालीस किलोमीटर है और अभी हम लोग यहाँ से टैक्सी पकड़कर सीधे शाहगंज के लिए निकलेंगे। तो भाई शाहगंज के लिए हम लोगों को टैक्सी मिल चुकी है, अब हम लोग यहाँ से सीधे शाहगंज के लिए निकलेंगे। तो इस video को यहीं पर खत्म करते हैं और ये video आप लोगों को कैसी लगी हमें एक प्यारा सा कमेंट जरूर कर देना।